Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं सूजी का उत्तपम। जी हाँ, बहुत टेस्टी बनता है। वेजिस का इस्तेमाल करेंगे, काफ़ी सारी वेजिस का इस्तेमाल करेंगे और इसे बनाना बहुत आसान है। झटपट से ये बनकर तैयार हो जाता है। जब भी आपको भूख सताए फटाफट ये सूजी का उत्तपम बनाकर आप बच्चों को खिला सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं, सभी को खिला सकते हैं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे हम किस तरह से अपने घर पर आसानी से बनाएंगे। तो ये देखिए, मैंने ली है एक कप सूजी। सूजी आप चाहे बारीक लें चाहे मोटी लें, जो मर्जी ले लें, उत्तपम हमारा बढ़िया ही बनेगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप दही। तो फ्रेश दही का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, तो डाल देते हैं इसमें। और अब सूजी और दही को अच्छी तरह से पहले करेंगे मिक्स। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से, फिर हमें पानी का पता लग जाएगा कि पानी इसमें कितना जाएगा। तो लीजिए, अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है सूजी और दही को। अब डालते हैं इसमें आधा कप पानी। तो उसी मैंने बाउल में, सूजी वाले दही वाले बाउल में ही पानी को लिया है। तो मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। तो ऐसे करते हैं, मिक्स करने से पहले इसमें पहले दोनों मसाले भी ऐड कर ही देते हैं। तो वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैं ले रही हूँ काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच मैं लूँगी इसमें नमक। तो अब मिक्स करेंगे ताकि हमारे मसाले भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं साथ के साथ। और जो बाकी का बचा हुआ पानी है वो भी ऐड कर देते हैं इसमें। तो पानी अगर और चाहिए होगा तो और मिक्स कर देंगे। तो अब इस इन जो चारों चीज़ों को ना हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार करना है। बढ़िया सा बैटर बनाएंगे सूजी का और दही का। तो मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बैटर बना लिया है। कंसिस्टेंसी आप देख ही रहे हैं, इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। और थोड़ा सा पानी मैंने इसमें दो टेबल स्पून के करीब और मिक्स किया है। तो रखते हैं इसे सेट करने के लिए। तो वेजीज देखते हैं। वेजीज मैंने ली हैं इसमें डालने के लिए कटा हुआ प्याज, एक प्याज लिया है, एक ही शिमला मिर्च को कट कर लिया है, एक टमाटर और थोड़ा सा हरा धनिया, साथ में ली है मैंने एक हरी मिर्च कट करके। आप इसमें वेजीज और भी मिक्स कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब इन सभी चीज़ों को हमें मिक्स ही करना है, मतलब आपस में मिलाना जुलाना है, क्योंकि हमें इसी तरह से वेजीज चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं ताकि वेजेस भी थोड़ी हमारी फ्लेवरफुल हो जाएं। तो ये मैंने लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्योंकि नमक हमने सूजी में भी ऐड किया है, इसलिए ध्यान से डालिएगा। और ये है काली मिर्च का पाउडर, साथ में मैं ले रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा, और आधा चम्मच के करीब ले रही हूँ चिली फ्लेक्स। आप इसमें पिज़्ज़ा मिक्स भी ऐड कर सकते हैं, उसका फ्लेवर भी काफ़ी बढ़िया आता है। तो आजकल सभी जगह फिट बैठता है पिज़्ज़ा मिक्स, तो मैं नहीं डाल डाल रही हूँ, आप डाल सकते हैं। तो अब इन सभी चीज़ों को फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं।
तो लीजिए हमारे जो वेजीज़ का मिक्सचर है अब तैयार हो चुका है और फ्लेम कर दी मैंने ऑन, गैस ऑन करके रख दिया है तवा। अब हम बैटर देख लेते हैं हमारे बैटर का क्या हाल है। बैटर हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन गया है, पानी इसमें मैंने और ऐड नहीं करना। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसमें हम डाल देंगे one fourth teaspoon baking soda. तो बेकिंग सोडा मैंने डाल दिया है और इसे अब अच्छी तरह से करेंगे मिक्स, ताकि जो बैटर है ना वो काफ़ी फ्लफ़ी हो जाए, फूल कर तैयार हो जाता है। बस वही बैटर हमारा जो होता है ना उत्पम बनाने के लिए परफेक्ट होता है। तो ये देखिए काफ़ी फूल गया ना, बस इसी तरह का बैटर हमें चाहिए। पानी इसमें और ऐड मत कीजिएगा, बस यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए बढ़िया उत्पम बनाने के लिए। तो तवा देख लेते हैं, तवा हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है। तो डाल देते हैं एक चम्मच इसके ऊपर ऑयल और अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। तो जितना बड़ा आपको उत्पम बनाना है आप उसी हिसाब से इसमें डाल सकते हैं बैटर को। तो मैं बढ़िया सा उत्पम बना रही हूँ, थोड़ा सा जितना रोटी का साइज़ होता है उसी हिसाब से मैं बना रही हूँ। तो दो बड़े चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है बैटर। और अब हम क्या करेंगे, हाथों का करेंगे इस्तेमाल। तो ये देखिए मैंने एक मुट्ठी पूरी भरकर वेजीज ले ली हैं। तो अब इन्हीं के हाथों हाथों के हेल्प से ही हम इसे अच्छी तरह से फैलाएंगे। बहुत ही इजीली ये स्प्रेड हो जाता है, बहुत ही बढ़िया तरीके से बनता है। आपको स्पून वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, हाथों को एक बार धो लीजिए, बस फटाफट धुल जाते हैं। तो अब मैं इसे कवर करके पकने दूंगी कम से कम एक से दो मिनट। फ्लेम मैंने इसकी लो टू मीडियम रखी हुई है। तो थोड़ा सा ऊपर भी हम इसको ऑयल से ग्रीस कर देते हैं और एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारे, ये देखिए कितना बढ़िया हमारा एक साइड से उत्पम सिक चुका है। बस इसी यही कलर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हमें कलर और नहीं चाहिए। तो दो मिनट और हो चुके हैं और ये देखिए नीचे से भी बहुत बढ़िया तरह से सिक सिक चुका है। बस यानी कि चार से पाँच मिनट में हमारा लो टू मीडियम फ्लेम पर ये आराम से उत्पम बनकर तैयार हो जाता है। बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है, वेजीज हमारी बहुत अच्छी तरह से सिक चुकी हैं, सूजी बहुत अच्छी तरह से सिक चुकी है। तो रखते हैं इसे प्लेट के ऊपर। अगर हम ज़्यादा समय लगाएंगे तो हमारी वेजीज थोड़ी बर्न हो जाएंगी। तो इसी तरह से मैं आपको दूसरा भी बनाकर दिखाती हूँ और इंजॉय कीजिए ना, फटाफट उठकर बनाइए इस तरह से। देख क्या रहे हैं, फटाफट बनाइए और बच्चों को खिलाइए, खुद भी खाइए फटाफट से। ये बनने वाली रेसिपी है। तो दूसरा भी मैं आपको दिखाई देती हूँ। वेजीज ले लेते हैं फिर मुट्ठी में और रखते हैं इसके ऊपर आराम से और फैला देते हैं। बस क्या मुश्किल है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, झटपट से ये बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए फैला दीजिए, जितना बड़ा आपको चाहिए उसके हिसाब से ये फैल जाएगा। तो इसी को अच्छी तरह से बना लेते हैं। ये देखिए हमारा दूसरा उत्पम भी बनकर तैयार है। ये देखिए रखते हैं इसे भी प्लेट पर। ये लीजिए, तो करते हैं अब इसकी प्लेटिंग।
देख रहे हैं ना कितना खूबसूरत हमारा उत्तपम बना है और झटपट से बनकर तैयार हो गया है। समय इसमें ज़्यादा नहीं लगता, फटाफट बन जाता है। आप भी बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।